गुद मॉर्निंग बच्चों, पेज नमबर 63 को ओपन कीजे प्लीज और इस पेज नमबर पर हम आज exercise D को solve करेंगे Let me tell you, हम पढ़ रहे हैं chapter number 5 जिसका नाम है verb और इन सभी exercises में हम different types की verbs को fill करना सीख रहे हैं So, let's get started, okay Fill in the blanks with simple past, past continuous, simple present और present continuous form of the verb given in the bracket after each blank तो नीचे sentences हैं और उन में blanks हैं, उन blanks में आपको 4 sentences की verb भरनी है Simple past, past continuous, simple present और present continuous तो देखते हैं कैसे आएंगी First sentence है, I was at Mr. Gupta's toy shop this morning मैं, यह past में हैं, वहुत लगा हुआ है तो past में हैं कि मैं सुबह सुबह Mr. Gupta की खेलोनों की दुकान पर था I look for a gift for Mohit अब क्या निकलेगा? कि मैं Mohit के लिए एक gift देख रहा था देख रहा था, तो past continuous तो क्या आएगा? I was looking, I was looking for a gift for Mohit It, अब इसमें B है, तो B की forms क्या होती है? B जब दिया होता है, तो आप उसकी place पर Is लगा सकते हो, R लगा सकते हो, M लगा सकते हो Was लगा सकते हो और वर लगा सकते हो तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर? His birthday today यानि कि आज उसका जनम दिन क्या लिखना चाहिए आपको? आज उसका जनम दिन था या आज उसका जनम दिन है तो इसी सुभा की बात की जा रही है तो आज उसका जनम दिन है क्योंकि हमें प्रेजंट में भरनी है तो it is his birth rate today and or he throw a party in the evening और वह शाम को party throw कर रहा है throw करने का मतलब यह है कि वो party दे रहा है party को देना, party throw करना तो हम यहाँ पर बोल सकते कि वो शाम को party दे रहा है तो he is throwing party दे रहा है, he is throwing a party in the evening I see a small green car in the shop अब shop की बात फिर से उसने की अब वो shop में तो था, past की बात चल रही है तो यहाँ पर भी past में चलेगा कि उसने दुकान में एक छोटी सी हरे कलर की गाड़ी को देखा देखा तो past indefinite, to see की second form shop sentence बनेगा I saw a small green car in the shop since, since mohit, love, rocks अब since मतलब क्योंकी या चूंकी mohit को पसंद है, क्या पसंद है rocks अब यहाँ पर rocks का मतलब दो हो सकते है rocks मतलब पथर भी चटाने भी हो सकती है मतलब उनके जो artifacts होते है या फिर rock, rock music के लिए भी आ सकता है अब यहाँ मुझे कुछ पता नहीं चल रहा तो बस हम इस word को ही use कर लेते हैं क्योंकी mohit को rocks पसंद है present में पसंद है, तो loves क्योंकी present में, simple present में है, तो loves मोहित rocks पसंद करता है, तो मोहित loves I decide to buy it, मैंने उसे खरीदने का फैसला किया for him उसके लिए, मैंने उसके लिए इसे खरीदने का फैसला किया तो past indefinite हो गया किया, तो I decided, second for I decided to buy it for him, I look for Mr. Gupta अच्छा Mr. Gupta की shop पर गया था, तो shop की ही बात चल रही है, तो मैं Mr. Gupta को ढून रहा था तो I was looking for Mr. Gupta, when I, जब मैंने, see a policeman in the shop, shop में क्या देखा, एक police वाल को देखा, तो ये भी past में जाएगा, तो C की second form saw, when I saw a policeman in the shop, the policeman, अब policeman क्या कर रहा था, interview people, लोगो का interview ले रहा था, यानि कि लोगों से पूचताच कर रहा था, तो the policeman was interviewing, I-N-T-E-R-V-I-E-W-I-N-G, the policeman was interviewing people, I think, I think something missed from the shop, मुझे लगा कि कुछ जो है वो दुकान से हो रहा था, कुछ चीजने दुकान से गायब हो गई थी, तो I think, मैं सोचता हूँ, something, अब यहां पर present में है, I think something, दुकान से गायब हो रही है, या दुकान से खो गई है, तो यहां पर present में ही लगाना आगे ठीक रहेगा, तो I think something is missing from the shop, लेकिन shop की बात जो है, वो past में चल रही है, तो यहां past में भी लगा सकते है, I think something was missing from the shop, and the police, मुझे लगा कि कुछ दुकान से खो गया था, और जो पुलिस है, वो ट्राइ कर रही थी to find the thief, चोर को पकड़ने का, तो दुकान की जो भी बात है, वो सब past में चलेगी, I think something was missing from the shop, and the police was trying to find the thief, दुकान से कोई चीज चोरी हो गई थी, ऐसे निकलेगा, कि मुझे लगा कि दुकान से कुछ चोरी हो गया था, और जो पुलिस है, वो खोज रही थी, He was trying to find the thief, चोर को पकड़ने की कोशिस कर रही है, तो यह थी exercise आपकी D, और D में हमने चार टाइप के sentences की वर्ब को फिल किया, इखा, अब आप इसे solve करिएगा, अपने आप से, अब हम चलते हैं exercise E पर, Fill in the blanks with the simple past, और past perfect form of the verb given in the brackets after each blank, यह थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि same same Hindi निकलती है, लग बग, simple past की, इसमें past indefinite यानि की second form वाली वर्ब भरनी है, और past perfect, इसमें head लगाना है और वर्ब की third form लगानी है, रिखी कैसे गरेंगे solve, When I, जव मैं, reach the station, station पर पहुचा, the train leave, train जा चुकी थी, ऐसे sentences हम कर चुके हैं, पहले और बाद में, मेरे आनि से पहले train जा चुकी थी, इस तरह से, When I, past indefinite में लगाएंगे, इसकी second form, reached the station, when I reached the station, the train had, जा चुकी थी, past perfect, The train had, बर्व की third form left, the train had left, when I reached the station, the train had left, The boy decided to free the world, लड़के ने फैसला किया, चुडिया को आजात करने का, But it died two days ago, लेकिन वहें, दो दिन पहले ही, मर चुकी थी, यहां पर दे को फैसला किया, past indefinite, और मर चुकी थी, past perfect, Past indefinite, मर पर्व की second form, the boy decided to free the bird, but it had, और इसकी third form died, But it had died two days ago, fine, आगे लेखिये, he finished all the work, उसने सारा काम खतम कर लिया, When we, जब हम, reached the office, हम office पहुँचे, तो अभी यहां से ऐसे बनेगा, कि जब हम office पहुँचे, वहें सारा काम खतम कर चुका था, तो यहां पर चुका था, past perfect, तो he had finished, इसकी third form finished, तो he had finished all the work, when we reached the office, ठीक है, आगे देखिये, तो teacher teach the lesson, teacher ने lesson teach किया, यानि की part को पढ़ाया, when I, जब मैं join the school, जब मैंने school join किया, तो यहां पर कैसे बनेगा, कि जब मैंने school join किया, teacher part को पढ़ा चुके थे, तो यहां चुके थे आएगा, तो past perfect, the teacher had teach, he thought from taught, the teacher had taught the lesson, when I joined the school, यहां पर वर्द की second form, fifth sentence देखिये, the robbers, डाकू, escape, भाग चुके थे, by the time, उस समय तक, the police arrive, पुलिस के पहुँचने की बात की जा रही है, यहां पर, तो पुलिस पहुँची, उस समय तक, डाकू भाग चुके थे, तो यहां जब जो है न, वो hidden है, तो आप जब यहां लगा सकते होगे, जब पुलिस पहुची, तब तक, या उस समय तक, जो डाकू थे, वो भाग चुके थे, तो पुलिस पहुची, पास्ट रेफने, तो arrive की, second form arrived, तो the police arrived, डाकू भाग चुके थे, past perfect, the robbers had escaped by the time, police arrived, क्या बना sentence, the robbers had escaped by the time, the police arrived, clear है, शलिए, exercise F को solve कर दे, exercise f में क्या करना है देखो fill in the blanks with the simple present और present perfect form of the word given in the brackets after each blank इसमें आपको simple present यानि कि present indefinite में और present perfect में verbs को fill करना है कैसे करेंगे देखिए this dress look beautiful यह जो dress है सुन्दर दिखती है present indefinite तो dress के साथ में looks this dress looks beautiful I buy it for you मैंने इसे तुम्हारे लिए खरीदा है अब खरीदा है present perfect तो I have buy की third form bought I have bought it for you this dress looks beautiful I have bought it for you okay I play daily मैं रोज खेलता हूं जब आप कोई चीज रोज करते हैं तो वो present indefinite tense में ही आता है तो I play daily ले के साथ मां I के साथ SCIS नहीं लगाते हैं तो I play daily and this be the best match ever मैं रोज खेलता हूं और यह आज तक खेले जाने वाला ever मतलब आज तक कभी नहीं किया वो काम तो आज तक खेले जाने वाला सबसे भड़िया match रहा है या हुआ है या बन चुका है तो अब देखो मैंने आपको बताया तब B की फॉर्म क्या होती है is rm was were अब आगे और भी B की फॉर्म होती है यह भी B की फॉर्म होती है तो is rm was were simple present simple past में लगाते हैं present perfect में क्या लगाते हैं B की फॉर्म has been यह यहां लगाएंगे this has been the best match ever यह जो है अभी तक खेला जाने वाला सबसे बढ़िया match रहा है ठीक है इसको आपने बनाया present perfect में this has been the best match ever आगे देखे आई love ghost stories जब भूत की कहानिया पसंद है तो आई के साथ जसे play लगाया था उसी तरह से आई के साथ love and I hear many ever यहां ever नहीं आना चाहिए चलिए तो I hear many और मैंने कई सारी कहानिया सुनी है सुन रखी है यह सुन चुका हूं तो जो भूत की कहानिया पसंद है और मैंने तो I love ghost stories and I present perfect में लिखेंगे तो I have here की third form heard spelling सही लिखना बच्चों आप heard की spelling गलत लिखते हो H-E-A-R-E-D नहीं लगाना केवल D लगाना है H-E-A-R-D तो I have heard many ठीक है फोर्थ लेखिए although हाला की I know him मैं उसे जानता हूं I forget his name हाला की मैं उसे जानता हूं लेकिन मैं उसका नाम भूल गया हूं अब क्या लग रहा है हाला की मैं उसे जानता हूं तो I know him present indefinite में I know him लेकिन मैं उसका नाम भूल गया हूं मैं भूल चुका हूं तो I have forget की third form forgotten G-O-T-T-E-N forgotten I have forgotten his name फिफ्स देखिए the shop give little choice दुकान पे थोड़ी सी ही choice है मतलब आपको पसंद करने के लिए जादा सामान नहीं है तो दुकान कुछ choice देती है थोड़ी सी choice देती है तो shop gives present indefinite the shop gives little choice but I select my gift दुकान ने थोड़ी सी choice दी है या दुकान थोड़ी सी choice देती है लेकिन मैंने अपना gift जो है वो select कर लिया है present perfect तो I have third form selected my gift तो the shop gives little choice but I have selected my gift तो ये थी exercise F तो अब आपको exercise D, E और F अपनी notebook में solve करनी है अगले वीडियो में अगली exercise के साथ हम फिर मिलेंगे till then keep watching my video, be happy, be safe, love you, bye bye